एक महीना बहुत ही महत्वपूर्ण है तुला राशि के लिए। तीस दिन में किस्मत मारेगी पलटा। 14 अप्रैल 2023 से 15 मई 2023 तक ग्रहों की स्थिति तुला राशि वालों को देगी शुभ फल। तुला राशि वालों के अटके हुए काम बनने लगेंगे। शनिदेव भी रहेंगे पूरी तरह मेहरबान। इच्छाएं होंगी पूरी, मिलेगी कामयाबी, आर्थिक स्थिति भी होगी बेहतर।
प्रिय मित्रों, आप सबको मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। मेरे इस पेज पर और मेरे YouTube channel astrologer Gurmeet Bedi पर आपका स्वागत है। बहुत से दर्शकों की ये फरमाइश थी कि 14 अप्रैल 2023 को सूर्य ने जो राशि परिवर्तन किया है और वो जो अपनी उच्च मेष राशि में आए हैं और एक महीना मेष राशि में रहेंगे, तो ये जो महीना है यानी 14 अप्रैल से 15 मई 2023 तक का जो समय है वो तुला राशि वालों के लिए ख़ास तौर पर कैसा रहेगा, इस पर एक अलग से वीडियो जो है वो अपने पेज पर डालिएगा। दर्शकों का कहना था कि सूर्य के राशि परिवर्तन का सभी 12 राशियों पर क्या असर पड़ेगा। जब आप ये बताते हैं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और हर राशि जो है वो विस्तार से कवर नहीं हो पाती, इसलिए इस बार सिर्फ और सिर्फ तुला राशि को पकड़िए और सूर्य के राशि परिवर्तन के साथ साथ इन 30 दिन के दौरान अन्य ग्रहों का भी तुला राशि वालों पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, इस पर एक पूरी पोस्ट डालिए। तो दर्शकों की फरमाइश पर मैंने ये पोस्ट तैयार की है। मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि 14 अप्रैल को सूर्य दोपहर तीन बजकर बारह मिनट पर मेष राशि से निकल करके मीन राशि से निकल करके मेष राशि में प्रवेश कर चुके हैं। मेष राशि सूर्य की उच्च राशि है। सूर्य के शत्रु ग्रह राहु पहले से ही मेष राशि में विराजमान है, बुध भी यहाँ पर है। यहाँ सूर्य और राहु का कॉम्बिनेशन बना है। राहु सूर्य को ग्रहण लगा देते हैं और ग्रहण योग भी जो है वो बन गया है। 22 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति भी मेष राशि में आ जाएंगे और सूर्य और राहु के साथ और बुध के साथ उनकी युति बनेगी। 23 अप्रैल को मेष राशि में ही 5 ग्रहों का कॉम्बिनेशन बनेगा, जिसे नव पंचम राजयोग कहा जाएगा। 23 अप्रैल को बुध ग्रह अस्त भी हो जाएंगे। 14 अप्रैल से 15 मई तक की ये जो एक महीने की अवधि है, इसके भीतर 2 मई को शुक्र ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे, 10 मई को मंगल ग्रह कर्क राशि में गोचर करेंगे। यानी ये पूरे 30 दिन जो है वो ग्रहों की आवाजाही से, ट्रांजैक्शन से और परिवर्तन से भरे हैं और तुला राशि पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ेगा। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि इस एक महीने की अवधि में राहु से पीड़ित होने के बावजूद सूर्य ग्रह को कई शुभ ग्रहों का साथ मिलेगा और तुला राशि वालों के कई अटके हुए काम अब आसानी से बनने लगेंगे। तुला राशि के स्वामी ग्रह शुक्र है।
और शुक्र ग्रह की राहु के साथ मित्रता है। देवगुरु बृहस्पति के साथ भी शुक्राचार्य के सामान्य संबंध हैं, क्योंकि ज्योतिष में बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं तो शुक्र असुरों के गुरु हैं। दोनों गुरु शुभ फल प्रदान करते हैं, इसलिए तुला राशि वाले बेहद लकी रहने वाले हैं कि उन्हें शुक्राचार्य और देवगुरु बृहस्पति दोनों का पूरा आशीर्वाद मिलेगा। इसके अलावा शनिदेव भी इस समय पूरी तरह पावरफुल हैं और तुला राशि वालों पर मेहरबान रहने वाले हैं। सूर्य भी अपने महीने के गोचर के दौरान तुला राशि वालों को अच्छे फल प्रदान करेंगे। अब तुला राशि वालों के कई अटके हुए काम सिरे चढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। शनिदेव चांदी के पाए पर गोचर करके तुला राशि वालों को खूब तरक्की दिलाने वाले हैं। शनि की ढैया के कारण तुला राशि वालों ने जो लंबे समय तक तनाव झेला, टेंशन झेली, उससे अब मुक्ति मिलती दिख रही है। तुला राशि वालों की गोचर कुंडली के पंचम भाव में शनि तो छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति गोचर कर रहे हैं। इस समय तुला राशि के विद्यार्थी जो हैं वो किसी अच्छे उच्च संस्थान में दाखिला ले सकते हैं। तुला राशि वालों के प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। कुंडली का जो पंचम भाव होता है, विद्या, बुद्धि और संतान भाव के साथ साथ ये प्रेम संबंधों का प्रतीक भी होता है। लव लाइफ पहले से बेहतर होगी। जो दंपत्ति संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनकी मुराद पूरी हो सकती है। जो लोग अध्यात्म से, शिक्षा से, रिसर्च से जुड़े हैं उनके लिए ये समय खास तौर पर प्रसिद्धि दिलाने वाला रहेगा। जो लोग अविवाहित हैं उनका रिश्ता पक्का हो सकता है। पिछले अढ़ाई साल से शनिदेव ने तुला राशि वालों का खूब इम्तिहान लिया। अपने ढैया के दौरान उन्होंने तुला राशि वालों को परेशान भी किया। तुला राशि के जिन लोगों की कुंडली में शनि कमजोर स्थिति में थे उन्हें कर्ज लेने की नौबत भी आई। कई बीमारियों ने भी परेशान किया। गुप्त शत्रु भी कोई ना कोई परेशानी खड़ी करते रहे। कैरियर स्थान पर भी शनि की दृष्टि से कैरियर भी प्रभावित हुआ। कई बार अपने सीनियर्स के साथ थोड़ा कन्फ्रंटेशन हुई, टकराव हुआ या कोई समस्या बनी रही। लगन पर शनि की दृष्टि के कारण तुला राशि वाले मानसिक रूप से भी थोड़ा परेशान रहे। व्यापार में भी या तो घाटा हुआ या फिर बिजनेस उस तरीके से आगे नहीं बढ़ा जैसे आपने प्लानिंग कर रखी थी। लेकिन अब स्थिति बदल गई है, कठिन दौर बीत गया है। इस महीने यानी 14 अप्रैल 2023 से 15 मई 2023 तक तुला राशि वालों के लिए योग कारक शनि अब तरक्की के रास्ते खोलने वाले हैं। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके अपने सीनियर्स के साथ बड़े अच्छे कॉर्डियल रिलेशंस बनेंगे। शनिदेव कुंडली में पंचम भाव में बैठकर तीसरी दृष्टि से मैरिड लाइफ हाउस को देखेंगे, सातवीं दृष्टि से इनकम स्थान को देखेंगे और दसवीं दृष्टि से धन और वाणी स्थान यानी आपकी कुंडली के सेकंड हाउस को देखेंगे। आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़िया रहेगी।
आप अपनी वाणी के ज़रिए भी दूसरों को प्रभावित करने में कामयाब रहेंगे। आपके जम, ज़बरदस्त संपर्क सूत्र बनेंगे, कॉन्टैक्ट्स बढ़ेंगे जो भविष्य में आपके काम आएंगे। पिछले ढाई सालों के दौरान तुला राशि के जिन लोगों ने आर्थिक नुकसान उठाया है, उसकी अब जो शनि है और दूसरे ग्रह हैं अब भरपाई भी करेंगे। अगर आप खुद को वाद विवाद से दूर रखेंगे, कन्फ्रंटेशन से दूर रखेंगे तो खुश रहेंगे। पार्टनरशिप में तुला राशि वाले को काम कर रहे हैं तो सफलता मिलने के चांसेस अब बढ़ जाएंगे। शनिदेव मेहरबान रहने वाले हैं। कुंडली का पंचम भाव विद्या, बुद्धि और संतान भाव भी होता है। संतान की तरफ से तुला राशि वालों को अच्छी खबर मिल सकती है। विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत के बाद कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता मिलने के चांसेस बढ़ते जाएंगे। इनकम स्थान पर दृष्टि पड़ने के कारण शनि की क्योंकि दृष्टि पड़ रही है इनकम स्थान पे, और आपकी जो है वो आय के नए नए स्रोत बनेंगे, इनकम के दरवाजे खुलेंगे। धन स्थान पर दृष्टि पड़ रही है शनिदेव की, इसलिए तुला राशि वाले बचत करने में भी कामयाब रहेंगे। आपकी योजनाएं पूरी होंगी, जो पाइपलाइन में है योजनाएं वो पूरी तरह से अब इम्प्लीमेंट होंगी। कारोबार के लिए समय जो है तुला राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा। संपत्ति से, पेरेंटल संपत्ति से भी लाभ मिलने के योग हैं। पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ अच्छी रहेगी। यात्रा पर जा सकते हैं, किसी बड़े आयोजन का, किसी बड़े जश्न का, किसी बड़े समारोह का हिस्सा बन सकते हैं। जो वर्क प्लेस है जहां आप काम करते हैं वहां आपके कॉन्टैक्ट्स और आपके रिलेशन जो हैं वो बेहतर होंगे। इसका आपको लाभ मिलेगा, रुका हुआ पैसा मिलेगा। परिवार वालों के सहयोग से कोई महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट भी आप पूरा कर पाएंगे, जिससे आप काफ़ी रिलैक्स महसूस करेंगे। स्वास्थ्य आपका पहले से बेहतर होगा। इन्वेस्टमेंट से आपको लाभ होगा। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें नई जॉब का ऑफर मिल सकता है। जो तुला राशि के लोग ऑलरेडी जॉब में हैं वो इंक्रीमेंट या प्रमोशन का तोहफा मिल सकता है। जो प्राइवेट सेक्टर में है वो बेहतर पैकेज पर किसी दूसरी बड़ी कंपनी में स्विच कर सकते हैं, विदेश भी जा सकते हैं। आप अपने लोगों के साथ, अपने करीबियों के साथ कुछ अच्छा समय बिताएंगे। आपके कॉन्फिडेंस लेवल में, तुला राशि वालों के कॉन्फिडेंस लेवल में वृद्धि होगी। आप अपने इनकम के नए नए सोर्स, रिसोर्स आप कैसे बनाएंगे, इस बारे आप बहुत रचनात्मक तरीके से सोचेंगे। आप क्रिएटिविटी पर ज़्यादा फोकस करेंगे और जो आपके सीनियर्स हैं उनको आप इम्प्रेस करने में कामयाब रहेंगे। आपको पुरस्कार मिलने के योग भी हैं। आपके कॉन्फिडेंस में, आपके साहस में, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों और पिता का आपको सहयोग मिलेगा। तो ये एक महीना 14 अप्रैल से 15 मई तक तुला राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। लंबे समय से जो अटके हुए काम हैं वो अब धीरे धीरे सिरे चढ़ते जाएंगे। आप काफ़ी रिलैक्स महसूस करेंगे, आप अपने अंदर इंथ्यूजियाज्म महसूस करेंगे, आप अपने अंदर उत्साह महसूस करेंगे और ये जो एक महीना है इस महीने में आप कोई बड़ी उपलब्धि भी अर्जित कर सकते हैं। और अगर आपने कर्ज उठा रखा है तो धीरे धीरे कर्ज मुक्ति की दिशा में भी आप प्रयास करेंगे और इसमें आप कामयाब भी होंगे। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मेरे पेज से जुड़े रहिए, मेरे पेज को फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।